गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप कैसे हैं? मैं आशा करता हूँ कि आप ठीक होंगे और आप अपने पढ़ाई में लगे होंगे। मैं यह भी आपसे इच्छा करता हूँ कि आप ज़रूरत के वीडियो हमसे कमेंट में लिखकर मांग सकते हैं। मैं हर प्रकार की वीडियो लेकर आपके लिए आऊँगा। मैं आपके हर कमेंट का इंतज़ार करता हूँ और आपके सुझाव आमंत्रित हैं। अगर हमारे वीडियो में किसी प्रकार की कोई कमियाँ हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं इसमें सुधार करूँगा। मेरे पास समय का अभाव होने के कारण मैं अधिक से अधिक वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहा हूँ, लेकिन मैं भरसक प्रयास करूँगा कि आपके लिए हर प्रकार के वीडियो, लगभग हर विषय का वीडियो मैं अपलोड करने की इच्छा करता हूँ और जल्द ही मैं धीरे-धीरे आपके हर ज़रूरी वीडियो अपलोड करूँगा। तो इस समय मैं काइंड्स ऑफ सेंटेंस लेकर आ रहा हूँ। काइंड्स ऑफ सेंटेंस में जो है वाक्य के प्रकार, वाक्य के कितने प्रकार होते हैं, मैं ये अंग्रेजी में लेकर आने वाला हूँ। अक्सर तमाम एग्जाम में मैं देखा हूँ कि नीचे कोई सेंटेंस दिया रहता है और पूछा जाता है कि ये कौन सा सेंटेंस है, किस प्रकार का सेंटेंस है। तो आप सेंटेंस के प्रकार जब जानते रहेंगे तभी उसको पहचान पाएंगे किस किस प्रकार के सेंटेंस है। सेंटेंस पांच प्रकार के होते हैं: assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence, exclamatory sentence. ये पांच प्रकार के वाक्य होते हैं और पांचों प्रकार के वाक्य को आपका जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अंग्रेजी के बोलचाल में भी इसका अहम महत्व है। कब किस प्रकार के वाक्य का हमको इस्तेमाल करना है, यह आपको जानना बेहद जरूरी है। इसी को ध्यान में रखकर मैं काइंड्स ऑफ सेंटेंस लेकर आ रहा हूँ। सबसे पहले आप पहचानिए कि किस प्रकार के सेंटेंस है, इसके बाद मैं धीरे-धीरे और इसको डिटेल में लेकर आऊँगा। और काइंड्स ऑफ सेंटेंस बताने का ये भी मेरा तात्पर्य है कि मैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ाता हूँ, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट पढ़ाता हूँ, विद्यालय में भी, कोचिंग में भी। और जो लोग नहीं पढ़ते हैं, जिस लोग के पास मान लीजिए किसी कारणवश वो नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो हमारे वीडियो के माध्यम से वो पढ़ लेंगे कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट जानना से पहले, डायरेक्ट इनडायरेक्ट जानने से पहले आपको काइंड्स ऑफ सेंटेंस जानना जरूरी है, टेंस जानना जरूरी है, प्रोनाउन जानना जरूरी है, पार्ट्स ऑफ स्पीच जानना जरूरी है। इसलिए मैं सबसे पहले काइंड्स ऑफ सेंटेंस लेकर आ रहा हूँ, जो आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। अब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने में पार्ट्स ऑफ स्पीच का क्या महत्व है, और काइंड्स ऑफ़ सेंटेंस का क्या महत्व है? काइंड्स ऑफ़ सेंटेंस का महत्व ये है कि जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएँगे तो उसमें तमाम प्रकार के वाक्यों का डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाया जाता है। तो आप काइंड्स ऑफ़ सेंटेंस नहीं जानेंगे तो नहीं बना पाएँगे, क्योंकि जितने प्रकार के सेंटेंस होते हैं, हर प्रकार के सेंटेंस का डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना का नियम जो है वो बिल्कुल अलग है। इसलिए आपको ध्यान देना ज़रूरी है, जैसा कि मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ। आपको हमारे इस प्रकार के सेंटेंस जो मैं आपको बताऊँगा, इस पे ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर कोई दिक्कत हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, मैं आपके हर प्रश्न का जवाब दूँगा, इसमें कोई ज़रूर दिक्कत नहीं होना चाहिए। हेलो दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है काइंड्स ऑफ सेंटेंस, इसको लेकर मैं आया हूँ। पहला जो है असर्टिव सेंटेंस। असर्टिव सेंटेंस को हम हिंदी में विधि सूचक वाक्य भी कहते हैं। विधि सूचक वाक्य, आप देखिए, असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत दो प्रकार के वाक्य आते हैं। कौन कौन से वाक्य आते हैं असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत, मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंस आता है असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत। असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत अफर्मेटिव और निगेटिव दो प्रकार के वाक्य आते हैं। देखिए, अफर्मेटिव और निगेटिव ये असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत आते हैं। अब असर्ट अफर्मेटिव सेंटेंस क्या होता है? अफर्मेटिव को हम पॉजिटिव भी कहते हैं। पॉजिटिव अर्थात जिसका जवाब, जिसको हम स्वीकारात्मक वाक्य भी कहते हैं, ठीक है। जैसे Mohan goes to his house, Mohan अपने घर जाता है, तो ये क्या है, कौन सा वाक्य हुआ? पॉजिटिव अर्थात अफर्मेटिव सेंटेंस। और वही he goes to school with his friends, वह अपने मित्रों के साथ स्कूल जाता है, अर्थात ये भी पॉजिटिव। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो है असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत पहला अफर्मेटिव आता है और दूसरा निगेटिव सेंटेंस। निगेटिव सेंटेंस क्या होता है इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। निगेटिव सेंटेंस जो होता है इसको हम नकारात्मक वाक्य कहते हैं। नकारात्मक वाक्य क्या होता है? जिसका, जिसको मान जिसका अर्थ ही नकारात्मक हो, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या आता है मैं ये आपको बता रहा हूँ। देखिए, I do not eat mango, मैं आम नहीं खाता हूँ, ठीक है।
I do not learn my lesson, मैं अपना पाठ याद नहीं करता हूँ, ठीक है। अर्थात असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत दो प्रकार के वाक्यों का उल्लेख होता है। देखिए, असर्टिव सेंटेंस में पहला अफर्मेटिव और दूसरा निगेटिव सेंटेंस। इस प्रकार से हम दूसरे वाक्य को भी देखेंगे। अब सबसे पहले मुझे ये बताना पड़ेगा कि अफर्मेटिव सेंटेंस जो मैं बता रहा हूँ, निगेटिव बता रहा हूँ, असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत, ये बताने का मतलब क्या है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि अगर क्वेश्चन दे दिया जाता है और नीचे कोई वाक्य दे देता है, जैसे Mohan goes to his house, Mohan अपने घर जाता है, यही पूछ देगा ये किस प्रकार का वाक्य है, तो आपको क्वेश्चन में ये भी दिया रहेगा कि असर्टिव का अफर्मेटिव है कि निगेटिव है कि इंट्रोगेटिव है कि इम्परेटिव है। तो जब वाक्य के प्रकार आप पढ़े रहेंगे तो तुरंत आप जवाब दे सकते हैं कि यह अफर्मेटिव सेंटेंस है जो असर्टिव सेंटेंस के अंतर्गत आता है। इस प्रकार से आपको अगर निगेटिव सेंटेंस पूछ दे कि निगेटिव सेंटेंस कौन है, तो निगेटिव सेंटेंस में अक्सर क्या होता है, नाट का प्रयोग हुआ होता है। तो आपको पहचान लेना होगा कि अगर जिसमें भी नाट का प्रयोग हुआ हो तो वह निगेटिव सेंटेंस माना जाएगा। इस प्रकार मैं आगे आपको अब दूसरा वाक्य बताने जा रहा हूँ जिसको हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। दूसरा प्रकार का वाक्य जो होता है वो इंट्रोगेटिव प्रकार इंट्रोगेटिव होता है। जैसे देखिए, इंट्रोगेटिव सेंटेंस को हम हिंदी में प्रश्नवाचक वाक्य बोलते हैं। प्रश्नवाचक वाक्य क्या होता है? प्रश्नवाचक वाक्य में भी दो प्रकार के वाक्य होते हैं, पहला एस नो टाइप और दूसरा, दूसरा प्रकार का वाक्य जो होता है sentence beginning with question, question words, अर्थात sentence beginning with question words such as what, why, which, when, where, अर्थात जो वाक्य what, where, which, when से शुरू होता है उसे डब्ल्यू एच टाइप कहते हैं। देखिए, तो मैं सबसे पहला आपको बताऊंगा कि पहला वाक्य जो होता है वो क्या है इंट्रोगेटिव सेंटेंस के अंतर्गत। इंट्रोगेटिव सेंटेंस के अंतर्गत जो पहला वाक्य है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस के अंतर्गत जो पहला वाक्य आपका है वो कौन सा है, मैं उसको आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला वाक्य क्या है इंट्रोगेटिव सेंटेंस का पहला वाक्य, देखिए इसके बारे में कहा, क्या कहा गया है, sentence beginning with auxiliary verb, ठीक है, अर्थात जो वाक्य, सेंटेंस मतलब वाक्य, बिगिनिंग मतलब प्रारंभ होता है, विथ एक्सिलरी वर्ब सहायक क्रिया से, उसे ही हम क्या कहते हैं, यस नो टाइप क्वेश्चन, ठीक है। अर्थात जो वाक्य एक्सिलरी वर्ब से शुरू होता है उसे हम यस नो टाइप वाक्य कहते हैं। अर्थात यह इंट्रोगेटिव सेंटेंस का पहला वाक्य है। अर्थात इंट्रोगेटिव सेंटेंस में मैं बताया कि दो प्रकार के वाक्य होते हैं। एक जो होता है जिसका जवाब यस नो टाइप में दिया जा सके। यस नो टाइप में देने का मतलब क्या है? जिसका जवाब हम सिर्फ हाँ या ना में दे सकते हैं, सिर्फ हाँ या ना में दे सकते हैं, ठीक है, उसको हम यस नो टाइप कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यस नो टाइप में जवाब कैसे दिया जा सकता है, किस प्रकार से। देखिए एग्जाम्पल पहला ले लीजिए, आर यू ए गर्ल, क्या तुम एक लड़की हो। अगर मैं आपसे पूछूं आर यू ए गर्ल, क्या तुम एक लड़की हो, तो आपको क्या जवाब देना पड़ेगा? अगर लड़की होगी तो कहना पड़ेगा यस, अगर नहीं रहोगे तो क्या, नो, मैं लड़की नहीं हूँ, ठीक है। आपको ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं, नहीं है, सिर्फ आपको यस और नो में जवाब देना है, ठीक है। जो एक्सिलरी वर्ब से वाक्य शुरू होगा उसका जवाब सिर्फ हाँ या ना में देना चाहिए और दिया जाता है। इसको हम यस नो टाइप वाक्य भी कहते हैं, इसीलिए यस नो टाइप वाक्य इसको कहा गया है। यस नो टाइप वाक्य कहिए या sentence beginning with auxiliary verb, अर्थात जो वाक्य एक्सिलरी वर्ब से शुरू होता है, ठीक है, ये इस प्रकार का वाक्य यस नो टाइप प्रकार का वाक्य कहा जाता है। फिर are you a, are you reading, क्या तुम पढ़ रहे हो, yes or no. Will they write to us, क्या वे हमें लिखेंगे, क्या पत्र, ठीक है, क्या वे हमें पत्र लिखेंगे। इस प्रकार से जिसका जवाब हाँ या ना में दिया जा सके उसे यस नो टाइप वाक्य कहते हैं, और जिसका जवाब हाँ या ना में नहीं दिया जा सकता है उसको हम क्या कहते हैं, वो मैं दूसरा अब आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए ध्यान दीजिए, दूसरा वाक्य क्या है, sentence beginning with H, sentence beginning with sentence, sentence beginning with sentence beginning with what, why, which, when, where. अर्थात जो प्रकार, जिस प्रकार के वाक्य जो होते हैं, जो किससे शुरू होते हैं, वाट से, ठीक है, वाट से शुरू होते हैं, ठीक है, और What, where, how से जो वाक्य शुरू होते हैं उसे हम कौन सा वाक्य कहते हैं? देखिए, sentence beginning with question word, ठीक है। Question word what, why, which, when, where, ये सब क्वेश्चन वर्ड है। इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम डब्ल्यू एच टाइप वाक्य कहते हैं। इसको कौन से वाक्य कह सकते हैं हम? W H type, W H type भी वाक्य हम कह सकते हैं, ठीक है। डब्ल्यू एच टाइप कहने का मतलब ये है कि देखिए जितने भी ये शब्द हैं क्वेश्चन वर्ड, सब में डब्ल्यू एच लगा है, इस आधार पर हम इसे डब्ल्यू एच टाइप वाक्य कह सकते हैं, ठीक है। जैसे पहला वाक्य इसमें दिया गया है, व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है। व्हाट इज योर नेम, है ना। व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है। अब मेरा नाम क्या है, अगर आपका जो भी नाम है आपको बोलना पड़ेगा। आप सिर्फ एस नो से काम नहीं चला सकते, इसमें आपको बोलना ही पड़ेगा कि मेरा नाम क्या है, ठीक है। जैसे माय नेम इज सोनू, ठीक है, my name is Mohan, my name is Rohan, अर्थात इसमें आपको पूरा जवाब देना पड़ेगा। अब देखिए दूसरा वाक्य, वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रहे हो, तो आपको जवाब देना पड़ेगा। आप जहाँ भी जा रहे हैं उसको बारे में बताना पड़ेगा। I am going to market, I am going to school, जहाँ भी जा रहे हो आपको बताना पड़ेगा। अब देखिए हाउ आर यू, आप कैसे हैं, तो आपको बोलना ही पड़ेगा आई एम फाइन, ठीक है, आई एम नॉट फाइन, ठीक है। आपको पूरा जवाब देना ही पड़ेगा, तब पता चलेगा कि जो है आप क्या कह रहे हैं। आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों का जवाब डिटेल में देना पड़ेगा, इसलिए इसे डब्ल्यू एच टाइप ही वाक्य कहते हैं, या क्वेश्चन वर्ड से जो वाक्य शुरू होता है उसे डब्ल्यू एच टाइप वाक्य कहते हैं, ठीक है। अगर इसमें और किसी प्रकार की समस्या हो तो पूछ सकते हैं कमेंट में, ठीक है। मैं अब आगे चलता हूँ तीसरे प्रकार के वाक्य में। तीसरा प्रकार का वाक्य देखिए क्या है। तीसरा प्रकार का वाक्य है इम्परेटिव सेंटेंस। इम्परेटिव सेंटेंस में क्या होता है? इम्परेटिव सेंटेंस को हिंदी में आदेशात्मक वाक्य कहते हैं। इसको आज्ञा सूचक भी आप कह सकते हैं, ठीक है। देखिए इम्परेटिव सेंटेंस क्या होता है। इम्परेटिव सेंटेंस में जो होता है कि इम्परेटिव सेंटेंस से आज्ञा, विनय, प्रार्थना, आदेश, सलाह, निषेध आदि का भाव प्रकट होता है। ठीक है, ऐसे वाक्यों में सब्जेक्ट कर्ता यू छिपा रहता है तथा वाक्य का प्रारंभ वर्ब अर्थात क्रिया के फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है। अर्थात इम्परेटिव सेंटेंस की सबसे बड़ी पहचान यह है कि इस प्रकार का जो वाक्य होता है वो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है। जैसे देखिए गो, ठीक है, गो से शुरू हुआ है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है ना। अब देखिए तो एक आदेश, अरे आदेश है, गो फ्रॉम here, कोई आदेश दे रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ please help me, please help me, ये प्लीज क्या है? ये तो आज्ञा सूचक शब्द है। हमारा मेन जो है वर्ब क्या है? हेल्प है, ठीक है। तो यहाँ भी ये वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से ही शुरू है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो इम्परेटिव सेंटेंस होता है, जिसे हम आदेशात्मक वाक्य या आज्ञा सूचक, आज्ञा सूचक, आज्ञा सूचक वाक्य भी हम कह सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए आगे हम चलते हैं। अगर इसमें भी किसी प्रकार की समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये सब एग्जाम्पल हैं, ये सब एग्जाम्पल हैं इम्परेटिव सेंटेंस के। इम्परेटिव सेंटेंस में देखिए पहला, go from here, please help me, do not waste your time, do not laugh at me, kindly do my work. देखिए इसमें आदेश का बोध हो रहा है, इसमें प्रार्थना का बोध, इससे निषेध, इससे निषेध, इससे विनय। गो फ्रॉम here, यहाँ से चले जाओ, आदेश है। प्लीज हेल्प मी, कृपया मेरी सहायता करिए, ठीक है। Do not waste your time, अपना समय बर्बाद मत करिए, यहाँ पर ये निषेध है। और देखिए do not laugh at me, मुझ पर हंसिए मत, ये भी निषेध। काइंडली do my work, कृपया मेरा कार्य करिए, ये विनय प्रार्थना है यहाँ पे, ठीक है। इस प्रकार से इम्परेटिव सेंटेंस में तमाम बातों का उल्लेख होता है। इसमें आदेश, प्रार्थना, निषेध, रिक्वेस्ट, सभी प्रकार के भाव उत्पन्न होते हैं, ठीक है। अब मैं आगे चल रहा हूँ।
चौथा प्रकार का वाक्य है जिसको हम ऑप्टेटिव सेंटेंस कहते हैं। ऑप्टेटिव सेंटेंस में क्या होता है? ऑप्टेटिव सेंटेंस को हम हिंदी में इच्छा सूचक वाक्य भी कहते हैं। ऑप्टेटिव सेंटेंस से शुभकामना, विश, प्रार्थना, प्रे, प्रेयर, ठीक है, अभिशाप, कर्स आदि का भाव उत्पन्न होता है। ऑप्टेटिव सेंटेंस के अंत में मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। मे का प्रयोग इंट्रोगेटिव तथा ऑप्टेटिव दोनों में किया जा सकता है, ठीक है। मे का प्रयोग दोनों प्रकार के वाक्यों में किया जाता है, ठीक है। इंट्रोगेटिव में भी होता है और ऑप्टेटिव में भी किया जा सकता है। लेकिन मे का प्रयोग इंट्रोगेटिव में जो होता है, मे का प्रयोग जो देखिए, मे का प्रयोग जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में होता है वो आज्ञा का भाव प्रकट करने के लिए, ठीक है। मे का प्रयोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस में आज्ञा का भाव उत्पन्न करने के लिए किया जाता है और सेंटेंस के अंत में क्वेश्चन मार्क का प्रयोग किया जाता है। देखिए, और सेंटेंस के अंत में क्वेश्चन मार्क का प्रयोग किया जाता है। अब वही हम आपको आगे बताएंगे। तथा मे का प्रयोग देखिए, मे का प्रयोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस में आज्ञा का भाव व्यक्त करने के लिए किया जाता है और सेंटेंस के अंत में क्वेश्चन मार्क का प्रयोग किया जाता है। लेकिन वही ऑप्टेटिव सेंटेंस में मे का प्रयोग जो होता है, देखिए उसके बारे में कुछ अलग है। इंट्रोगेटिव में कुछ और और ऑप्टेटिव में कुछ और। देखिए ऑप्टेटिव में ऑप्टेटिव में मे का प्रयोग किस आधार पर होता है? ऑप्टेटिव में मे का प्रयोग शुरू में किया जाता है, ठीक ना। ऑप्टेटिव सेंटेंस मे का प्रयोग ऑप्टेटिव सेंटेंस में शुरू में किया जाता है तथा इसका अर्थ शुभकामना व प्रार्थना के रूप में किया जाता है और इसे इस सेंटेंस के अंत में मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन, वही इंट्रोगेटिव में क्वेश्चन मार्क का प्रयोग किया जाता है और वही ऑप्टेटिव में मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन का प्रयोग किया जाता है। दोनों का महत्व अलग अलग है, इसीलिए मैं आपको सेंटेंस का प्रकार पढ़ा रहा हूँ, बता रहा हूँ कि आप हर प्रकार के जो संदेह हैं, डाउट्स हैं, उसको आप क्लियर करिए। और इसीलिए मैं बेसिक टू एडवांस आपको बता रहा हूँ कि किसी प्रकार की कोई समस्या न हो। तो देखिए, अब आप देखिए इसका एग्जाम्पल आप देखिए, मे you live long, तुम्हारी उम्र लंबी हो, ठीक है, अर्थात आप लंबे समय तक जिएं। ये आपके लिए क्या है?
ये आपके लिए प्रार्थना है, ठीक है? कोई आपके लिए प्रार्थना कर रहा है, ईश्वर से प्रार्थना की जा रही है। और यहाँ पर मैं जो है प्रार्थना के अर्थ में, शुभकामना के अर्थ में तमाम आदि का प्रयोग किया जाता है। देखिए, would would that he were alive, ठीक है? ये क्या है? ये भी ऑप्टेटिव है, इसमें मे का प्रयोग हुआ है। अब देखिए, long live the king, long live the king अर्थात राजा की उम्र लंबी हो, ठीक है ना? इस प्रकार से और तमाम वाक्य हैं। देखिए, ये सब वाक्य हैं, सभी वाक्यों का अलग अलग अपना अपना महत्व है। ये इम्परेटिव सेंटेंस से बिल्कुल भिन्न है, ठीक है? ऑप्टेटिव सेंटेंस जो है इम्परेटिव सेंटेंस और सेंटेंसों से बिल्कुल भिन्न है। अब देखिए आगे, long live the king, may God help you, ईश्वर आपकी सहायता करें। May you have a happy journey, आपकी यात्रा मंगलमय हो। हैप्पी दिवाली लड़कों, आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ। May God save our country, ईश्वर हमारे देश की रक्षा करें। इस प्रकार से ये ऑप्टेटिव सेंटेंस में प्रयोग किया जाता है। आपको यह पहचानना बहुत ज़रूरी है कि वो किस प्रकार का वाक्य है, क्योंकि ऑप्टेटिव में जो होता है इनडायरेक्ट बनाने का नियम अलग है। सबसे पहले ऑप्टेटिव सेंटेंस का जो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाया जाता है उसमें यह किया जाता है कि जो वाक्य ऑप्टेटिव में होता है, ठीक है, जो सेंटेंस ऑप्टेटिव में होता है उसको सबसे पहले ऑप्टेटिव ऑप्टेटिव को बदला जाता है अफर्मेटिव में, ठीक है। इसके बाद इसमें टेंस और प्रोनाउन में परिवर्तन किया जाता है। इसलिए आपको यह जानना बेहद ज़रूरी है कि ये वाक्य जो होते हैं कौन कौन से वाक्य किस किस प्रकार के वाक्य होते हैं, तभी तो आप बदल पाएंगे। अब मैं आपको आगे बताऊंगा अंतिम वाक्य है एक्सक्लेमेटरी वाक्य, जिसको हम विस्मय सूचक वाक्य भी कहते हैं। विस्मय सूचक वाक्य कहते हैं। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को हिंदी में विस्मय सूचक वाक्य कहते हैं। अब देखिए विस्मय सूचक वाक्य क्या होता है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस से आश्चर्य अर्थात सरप्राइज, ठीक है, और क्या बोध होता है, दुख, हर्ष अर्थात जॉय, क्रोध, एंगर, पश्चाताप, रिग्रेट, घृणा, कंटेम्प्ट, दुश्मनी ईटीसी आदि का बोध होता है, अर्थात इत्यादि का बोध होता है। ठीक है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के अंत में मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये इसकी पहचान है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस से किसका बोध होता है? आश्चर्य, दुख, हर्ष, क्रोध, पश्चाताप, घृणा, दुश्मनी आदि का बोध होता है। इसे हम विस्मय सूचक वाक्य कहते हैं। विस्मय सूचक वाक्य का कहने का मतलब ये है कि आप कोई बात सुने और आश्चर्य में पड़ जाएं, ठीक है, आश्चर्यचकित बात, ठीक है, जिस पर विश्वास न किया जा सके। इस प्रकार हम आगे बढ़ रहे हैं। अब देखिए, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के अंत में मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन का प्रयोग किया जाता है, आप सभी जानते हैं। अब देखिए, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के अंत में मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए, पहला हाउ और व्हाट. हाउ का प्रयोग एडजेक्टिव के साथ किया जाता है। इसमें एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में हाउ और व्हाट, हाउ और व्हाट का प्रयोग किया जाता है। हाउ का प्रयोग एडजेक्टिव के साथ, अर्थात हाउ और यहाँ पे एडजेक्टिव, अर्थात कोई वाक्य रहता है तो सबसे पहले हाउ और उसके बाद जो एडजेक्टिव रहता है उसका प्रयोग वहाँ पर किया जाता है। फिर वाट का प्रयोग, वाट का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? नाउन के साथ। जैसे, जैसे आप कह सकते हैं हाउ का प्रयोग और व्हाट का प्रयोग दोनों एक दूसरे से विपरीत हैं। जैसे हाउ और व्हाट, व्हाट का प्रयोग नाउन के साथ, जैसे what beautiful, what beautiful girl she is, ठीक है, इसमें कौन, कौन सा प्रकार है? व्हाट के साथ noun, noun beautiful, how beautiful girl, ये क्या हुआ? ये नाउन हुआ, इसलिए व्हाट के साथ प्रयोग हुआ। अब आगे देखिए, एग्जाम्पल आप देखिए कि किस प्रकार से कौन क्या हुआ है, ठीक है। जैसे आप देख लीजिए, मैंने बताया कि हाउ के साथ एडजेक्टिव का प्रयोग, देखिए हाउ के साथ एडजेक्टिव का प्रयोग मैंने बताया।
हाउ के साथ एडजेक्टिव और व्हाट के साथ नाउन। अब देखिए, a how beautiful, how beautiful ये क्या है? How beautiful देखिए मैं यहाँ पर बताया था एडजेक्टिव। देखिए how beautiful क्या है? एडजेक्टिव है। हाउ के साथ एडजेक्टिव का प्रयोग, और वहीं पे व्हाट के साथ नाउन का प्रयोग। ठीक है, what a shame, शर्म की, कितने शर्म की बात है। What a shame मतलब कितने शर्म की बात है। इससे क्या व्यक्त हो रहा है? रिग्रेट, दुख व्यक्त हो रहा है। How beautiful she is, अब देखिए how beautiful she is, sorry how beautiful is the rain, कितना सुंदर वर्षा है, वर्षा कितना सुंदर है। ये क्या है? प्रसन्नता दे रहा है, इसलिए तो हाउ के साथ क्या लगा? एडजेक्टिव। इसके साथ क्या लगा? एडजेक्टिव। इसके साथ क्या लगा? नाउन। फिर यहाँ देखिए एडजेक्टिव, नाउन। ठीक है, इस तरह से how cold the day is, कितना ठंडा दिन है, सरप्राइज का बोध हो रहा है। फिर वहीं what a shame, कितने शर्म की बात है, यहाँ पर क्या बोध हो रहा है? दुख की का बोध हो रहा है। इस प्रकार से आप देखिए आगे और एग्जाम्पल देख लीजिए। अलास I am undone, बड़े दुख की बात है, अर्थात यहाँ पर क्या है? I am undone, मैं बहुत दुखी हूँ। यहाँ पर क्या है? सारो, दुख व्यक्त हो रहा है। यहाँ पर हुर्रा, ये हुर्रा जो होता है प्रसन्नता का सूचक है, H U double R A H. Hurrah क्या है? ये प्रसन्नता का सूचक है, और एलास दुख का सूचक है, और हुर्रा प्रसन्नता का सूचक है। हुर्रा I am undone, मैं बहुत दुखी हूँ। तो यहाँ पे क्या है? दुख का व्यक्त, दुख व्यक्त हो रहा है। हुर्रा मतलब we have won the match, हम मैच जीत गए, यहाँ पर प्रसन्नता की बात है। ठीक है, इस प्रकार से जो है कि ए पोह पोह राम रे राम, जैसे कोई घृणा नहीं किसी से करता है तो ऐसा बोलता है राम रे राम, ठीक है, ये कंटेम्प्ट है। यहाँ पर क्या है, घृणा की भावना उत्पन्न हो रही है। How dare you, anger, यहाँ पर क्रोध व्यक्त होता है। अक्सर लोग बोलचाल में इसका इस्तेमाल करते हैं। High how dare you, how dare you अक्सर लोग बोलते हैं, how dare you अर्थात क्रोध में बोलते हैं, ठीक है। इस प्रकार से इस वाक्यों का जो मैं पांचों प्रकार के वाक्यों का अब अंत हुआ, द एंड. और इसमें किसी प्रकार की समस्या हो, अगर मैं समझाया हूँ, अगर आपको इसमें कहीं भी दिक्कत हो, नहीं समझ में आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। और कहीं भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके हर प्रश्न का, हर समस्या का समाधान करेंगे। धन्यवाद।